और हाल चाल का रिलेशन अपना केवल पढ़ाई से है। पढ़ाई अच्छी है तो सारे हाल चाल अच्छे हैं। और अब जी जान लगा दीजिए, ये चीज़ मैं बार बार कहता हूँ कि ये चार महीने जो है तुम्हारी लाइफ की टर्निंग पॉइंट है। ये चार महीने जिस बच्चे ने खूब जम करके तैयारी कर ली, उसको समाज अपने सर पे चढ़ा के बैठा लेगा और नतमस्तक होगा। इसलिए ये चार महीने सारी यारी दोस्ती रिश्तेदारी भाई बंदी सब कुछ त्याग करके और किताबों पर लग जाइए, जुट जाइए और बना लीजिए करियर। क्योंकि ऐसे टाइम, आज का दिन, ये उम्र, ये डेट अब लाइफ में कभी नहीं आएगी। इस चीज़ को भुलाइए, मौका अपने हाथ से स्लिप बिल्कुल मत होने दीजिए। और जो विनर होते हैं वो हमेशा एक एक सेकंड का यूज करते हैं। और तुमको मैंने पहले बताया था, एक पिक्चर दंगल आमिर खान ने बनाई है, उन्होंने कहा था, और ये सच है, हो सकता है कि लास्ट सेकंड तुम्हारा हो, तो लगे रहिए, जुटे रहिए, होपलेस बिल्कुल मत होइए। और जो लगा रहता है वो निश्चित रूप से अच्छी रैंक के साथ, अच्छी पोजीशन के साथ अपने मुकाम तक पहुंचता है। तो जो लोग नए जुड़े हुए हैं वो चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें और वीडियो को अपने अपने ग्रुप में सभी लोग शेयर कर लें। और अब आज की क्लास हम <clears throat> शुरू करने जा रहे हैं और सभी को मेरी तरफ से गुड इवनिंग, जितने भी जुड़ चुके हैं लोग और जो आने वाले हैं उनको भी हमारी तरफ से गुड इवनिंग। तो चलिए आज शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर देखिए। Prokaryotic genetic material possess DNA but not histones, either DNA or histones, both DNA and histones. और फोर्थ ऑप्शन है नाइदर डीएनए नार हिस्टोन। टाइम तुम्हारा हो चुका है और देखते हैं किसका आंसर सही आता है। देखते हैं किसका आंसर सही आता है। वेरी गुड, नमस्ते शिवांश, नमस्ते भाई प्रांजल, नमस्ते, गुड इवनिंग, वेरी गुड। सभी के ऑप्शन सही हैं। अवधेश नमस्कार, सभी के आंसर सही हैं, वेरी गुड। इसी प्रकार से जवाब देना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट ऑप्शन सही है। Question number second.
आपकी स्क्रीन पर बहुत जल्दी आएगा। सब Prateek Saha, happy Vivekananda Jayanti, same to you, आपको भी। और देखते हैं, वेरी गुड, देखते हैं किसका आंसर सही है। कई लोगों ने धोखा खा गए हो। क्वेश्चन ये दिया गया, which of the following incorrect according to Chargaff rule. Chargaff rule के अनुसार क्या करेक्ट है? कई लोगों ने गलत, गलत आंसर दे दिया है और सही आंसर केवल एक दो कैंडिडेटों ने दिया है। एक तो मोना नागर हैं और दूसरे प्रांजल सिंह हैं। इन दो लोगों ने जवाब सही दिया है। शिवांश, तुमने दो आंसर दिए हैं, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। देखिए, चिरगाफ ने कहा था कि प्यूरी चिरगाफ का रूल केवल यूकैरियोटिक सेल के डीएनए पर लागू होता है, प्रोकैरियोटिक सेल के डीएनए पर लागू नहीं होता है। ये बात ध्यान रखना। अकॉर्डिंग टू चिरगाफ रूल, इन्होंने क्या बताया था, amount of purine equal to the amount of pyrimidines, मतलब प्यूरिन का अमाउंट पायरिमिडीन्स के अमाउंट के बराबर होता है। तो क्या होगा, ए और जी क्या है, प्यूरिन, और सी और टी क्या है, पायरिमिडीन्स है। तो ऑप्शन सी सही है, मतलब प्यूरिन की क्वांटिटी पायरिमिडीन्स के बराबर होती है, मतलब ऑप्शन थर्ड सही है। क्वेश्चन नंबर, अच्छा क्वेश्चन नंबर दो का थर्ड सही है, क्वेश्चन नंबर दो का थर्ड सही है, क्वेश्चन नंबर टू का थर्ड सही है, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर, तो क्वेश्चन नंबर टू का थर्ड ऑप्शन सही है, हंड्रेड परसेंट चिरगाफ रूल यही कहता है कि quantity of purine equal to the quantity of pyrimidines. चलिए, तो चिरगाफ रूल केवल यूकैरियोटिक सेल के डीएनए पर लागू होता है, प्रोकैरियोटिक सेल के डीएनए पर लागू नहीं होता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड टू का थर्ड ऑप्शन सही है, नो डाउट नो कंफ्यूजन। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ हम बढ़ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड ये रहा आपकी स्क्रीन पर। In DNA if ten percent of guanine is present then how much thymine is present. देखते हैं किसका आंसर आता है सही। क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड का देखते हैं किसका आंसर आता है सही।
Very very good. सबसे पहले जवाब किसने दिया है? अवधेश ने जवाब दिया है। Awadhesh very good. Third option सही है, वेरी गुड। तो क्वेश्चन नंबर तीन का थर्ड ऑप्शन सही है। तो जिन लोगों ने, हालांकि सभी ने आंसर सही दिया है, तो क्वेश्चन नंबर तीन का थर्ड आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ हम बढ़ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, सब प्रतीक साहब बिल्कुल आंसर सही है, थर्ड आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर फोर आपकी स्क्रीन पर बहुत जल्दी आ रहा है। तो क्वेश्चन नंबर फोर आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। Nucleotide arrangement in DNA can be study by. बहुत बढ़िया आंसर है। पहला क्वेश्चन है अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज, दूसरा है लाइट माइक्रोस्कोप, थर्ड है एक्सरे क्रिस्टलाइजेशन और नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉन डिफ्रैक्शन। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार, वेरी गुड, सभी का आंसर सही है क्वेश्चन नंबर फोर का। तो question number four x ray crystal, crystallography के द्वारा हम ये देखते हैं डीएनए में न्यूक्लियोटाइड का अरेंजमेंट कैसा है। क्वेश्चन आ सकता है, पूछा जा सकता है पीएमटी में, इसलिए आपको ध्यान रखना चाहिए। सभी ने आंसर सही दिया है। क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ हम बढ़ रहे हैं और बहुत जल्दी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर पाँच हमारे आपके सामने होगा और आ भी गया है। देखते हैं। A nucleotide differ from nu-, nucleoside differ from nucleotide is not having. देखते हैं किसका जवाब सही आता है। वेरी गुड, बहुत अच्छे। सबसे पहले जवाब तो अवधेश का आया है, स्नेहल का आया, शिवांश का आया, सब प्रतीक साहा का आया। और जवाब जल्दी देने का प्रयास किया करो और बैलेंस माइंड के साथ, क्योंकि ये चीज़ें दिमाग के अंदर सेट हो जाएं जैसे हम नीट में गलतियां ना करें, ये बात ध्यान रखना। तो थर्ड ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर फाइव का थर्ड ऑप्शन है, क्योंकि न्यूक्लियोसाइड में फास्फेट ग्रुप नहीं पाया जाता, न्यूक्लियोटाइड में फास्फेट ग्रुप पाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का थर्ड ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने बस प्रकट होने वाला है।
थोड़ा सा इंतजार, और इंतजार का फल मीठा होता है, आपको मालूम है। आ गया क्वेश्चन दिया है similarities between DNA and RNA, both having similar sugar. दूसरा ऑप्शन है both are genetic material. Third option है both having similar pyrimidines. Next है both are polymer of nucleotide. देखते हैं किसका आंसर सही आता है। क्वेश्चन नंबर 6, देखते हैं किसका आंसर सही आता है। सबसे पहले आंसर सब प्रतीक साहा ने दिया है, फोर्थ ऑप्शन सही है। उसके बाद शिवांश, उसके बाद अवधीश का आंसर आया है, तो बिल्कुल सही है। Similarity between DNA and RNA, both are polymer of polynucleotide, new, है, सॉरी, न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड के पॉलीमर हैं, आरएनए भी है, डीएनए भी है, ये दोनों के बीच में सिमिलरिटी है। और विलास MishraClasses चैनल के ऊपर आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए भाई इजाज, तुमने कहा है कि B and D both are correct, तो हम क्या तुमसे पूछते हैं, तुम्ही से पूछते हैं भाई मेरा, तुमने कहा बी सही है, बोथ आर जेनेटिक मटेरियल, क्या आरएनए अपने अंदर जेनेटिक मटेरियल का काम करता है? तो आपका जवाब होगा नहीं, केवल सम वायरसेस में आरएनए जेनेटिक मटेरियल का काम करता है, इसलिए हम इसको नहीं मान सकते हैं बी को। और फोर्थ जो ऑप्शन है डी, पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड, ये डीएनए का भी है और आरएनए का भी है। तो हमें बेस्ट आंसर दोनों में चूज करना है, ये बात अपने को ध्यान रखना है। तो मेरी समझ से साक्षी बात समझ में आ गई होगी, लेकिन सारे वायरस में नहीं बेटा Ijaz, some virus, not all virus, some plant virus में RNA act as a genetic material, लेकिन सब ऑल ऑर्गेनिज्म में तो जेनेटिक मटेरियल का काम नहीं करता है। तो हमें बी और डी में देखना होगा, प्रेफरेंस देनी होगी कि कौन सा आंसर सही है। तो बी और डी में आप कंपेयर करें तो आपका डी आंसर ज़्यादा सही है, क्योंकि 100% लागू होता है, डीएनए भी न्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर है और आरएनए भी न्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर है, इसलिए डी ऑप्शन 100% सही है। अब बी पर इजाज आ जाओ, डीएनए जेनेटिक मटेरियल का काम करता है, लेकिन आरएनए ओनली सम वायरसेस में जेनेटिक मटेरियल का काम करता है, सब में नहीं। तो बी और डी में 100% एक्यूरेट आंसर फोर्थ बन रहा है, सेकंड नहीं, इसलिए मैंने फोर्थ माना है। सब प्रतीक साहब, मैंने अभी कहा है कि कुछ वायरसों में आरएनए जेनेटिक मटेरियल का काम करता है, सब में नहीं। हमें प्राथमिकता अब देखना होगा, प्रेफरेंस देनी होगी कि बी सही है या डी सही है, और दोनों का कंपेयर करो तो आपका डी आंसर सही है। डी में नो एनी एक्सेप्शन, लेकिन बी में सेकेंड ऑप्शन में मेनी एक्सेप्शन, बहुत सारे एक्सेप्शन है। तो बी के कंपेयर में डी ऑप्शन ज़्यादा बेटर है। तो अगला देखिए, हाँ उदेश, बहुत बहुत धन्यवाद। क्वेश्चन हम यही सोच के लाते हैं कि तुम्हारे नीट में काम आए, न कि हमारी प्रशंसा हो। तुम्हारा सिलेक्शन ही हमारी जीत होगी, समझे? किसी भी रूप में तुम्हारा सिलेक्शन हो जाए, यही मेरी भगवान से प्रार्थना है। और यही सोच करके मैं अच्छे अच्छे क्वेश्चन तुम्हारे सामने पुट कर रहा हूं जो आपके सामने है। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए, क्वेश्चन नंबर सेवन आपके स्क्रीन के सामने है और आने वाला है क्वेश्चन नंबर सेवन। सेवन क्वेश्चन देखिए, अभी एक सेकंड में आपके सामने आ रहा है और आ गया है। Which base is not found in DNA? Question बहुत आसान है, लेकिन आसान क्वेश्चन में गलतियां ज़्यादा होती हैं, तो हम मिक्सचर बना करके तुम्हारे सामने पुट कर रहे हैं, हार्ड, मीडियम और इजी। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सभी का आंसर सही है, वेरी गुड, वेरी गुड, सभी का आंसर सही है। फर्स्ट, यूरेसिल डीएनए में नहीं पाया जाता है, आरएनए में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने, क्वेश्चन नंबर एट, क्वेश्चन नंबर एट तुम्हारे सामने है। अभी दो सेकंड के अंदर क्वेश्चन नंबर एट आपकी स्क्रीन पर होगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए आप, to determine the three dimensional structure of DNA Watson and Crick. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। टिश्यू कल्चर के द्वारा या एक्सरे डिफ्रैक्शन या इलेक्ट्रोफोरेसिस या ऑटो रेडियोग्राफी। देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट का किसका जवाब सही आता है।
एक जवाब जरूर गलत आया है, बाकी सभी के जवाब सही हैं। वेरी गुड। एक जवाब केवल गलत है, ए टू जेड म्यूजिक का गलत आंसर है डी। आंसर क्या होगा? सेक-, सेकंड आंसर सही है, एक्सरे डिफ्रैक्शन के बेसिस पर। थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर वाटसन और क्रिक ने डीएनए की दी थी, तो क्वेश्चन नंबर एट का सेकंड ऑप्शन सही है। सेकंड ऑप्शन सही है, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर एट के बाद नाइन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। दो सेकंड के अंदर आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर नाइन आएगा। क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ने के बाद आप आंसर दें, जैसे गलतियां कम से कम हों। देखते हैं DNA has left handed coiling and parallel, दूसरा ऑप्शन है right handed coiling and parallel, third option है left handed coiling and anti parallel, next option है right handed coiling and anti parallel. Question number nine और देखते हैं किसका जवाब आता है सही, और देखते हैं सबसे पहले जवाब किसने दिया है। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर नाइन का जवाब प्रांजल ने दिया है। थैंक यू प्रांजल, तुमने सबसे पहले आंसर दिया है, उसके बाद इजाज ने दिया है। और क्वेश्चन के आंसर देने का एक कंपटीशन अपने अंदर पैदा करिए कि जैसे फास्ट आंसर हो और जो समय बचे उस समय का उपयोग आप केमिस्ट्री और फिजिक्स के क्वेश्चन में करें। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का फोर्थ ऑप्शन सही है, हंड्रेड परसेंट। सब प्रतीक साहब बिल्कुल सही है। जो भी हम बात करते हैं बी डीएनए के करते हैं, जेड डीएनए की नहीं करते हैं, बी डीएनए की बात करेंगे हम। क्वेश्चन नंबर दस आपकी स्क्रीन पर आने वाला ही है। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं किसका जवाब सही आता है। Question number ten, question number ten, width of DNA molecule is, DNA molecule की विड्थ कितनी होती है? Fifteen angstrom, thirty four angstrom, twenty five angstrom, twenty angstrom. और क्वेश्चन नंबर दस का इजाज तुम्हारा आंसर गलत हो चुका है।
रोहन का भी आंसर गलत हो चुका है। गलतियां नहीं ऐसे क्वेश्चनों में करना चाहिए। देखिए आसान क्वेश्चन है, कोई इसमें दिक्कत नहीं आनी चाहिए थी। मैंने केवल विड्थ पूछी है, फिर भी कई लोगों के जवाब गलत हैं, जो कि ये क्वेश्चन किसी भी हालत में किसी का गलत नहीं होना चाहिए था। तो कितनी होती है इस क्वेश्चन नंबर 10 का फोर्थ ऑप्शन सही है, 20 एंगस्ट्राम। विड्थ कितनी होती है? 20 एंगस्ट्राम। तो क्वेश्चन नंबर 10 का फोर्थ ऑप्शन सही है। अगर डीएनए की स्ट्रक्चर आप देखोगे तो इसका आंसर आपको मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 10 का फोर्थ ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 11 आपकी स्क्रीन पर बहुत जल्दी आएगा। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, इजी क्वेश्चन में अपने से गलतियां हो रही हैं। रीजन यह है कि इजी क्वेश्चन पर हमारा कंसंट्रेशन थोड़ा जैसा होना चाहिए उतना नहीं रह पाता है, इसलिए ये गलतियां हो रही हैं। Question number 11, how many base pairs are found in one turn of DNA? बहुत इजी आंसर है, बहुत इजी आंसर है। प्रांजल सिंह तुम्हारा आंसर गलत है, नहीं सही है, सही है प्रांजल, बिल्कुल सही आंसर है और सभी का आंसर सही है। साक्षी बिल्कुल सही आंसर है। तो एक टर्न में डीएनए के कितने बेस पेयर होते हैं? 10 बेस पेयर होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 11 का सेकंड ऑप्शन सही है, सभी का आंसर सही है, very good. Question number 13, question number 12, sorry 12 question आपकी स्क्रीन पर बहुत जल्दी आएगा। Question number 12, Kamlesh MishraClasses channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्वेश्चन नंबर 12, 12 का स्नेहल पांडे तुम्हारा आंसर गलत है। The acidic property of DNA and RNA are due to. Acidic property किसके कारण होती है? फास्फोरिक ग्रुप के कारण होती है, फास्फेट ग्रुप के कारण होती है।
फास्फेट ग्रुप के कारण होती है। और जिन लोगों ने थर्ड लगा दिया है धोखे से या कैसे भी, उनका आंसर गलत हो गया है। तो डीएनए और आरएनए में एसिडिक प्रॉपर्टी किसके कारण आती है? फास्फोरिक ग्रुप के कारण आती है। मतलब क्वेश्चन नंबर 12 का फोर्थ ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 13 आपके सामने आने वाला है। क्वेश्चन नंबर 13 बस 2 मिनट के अंदर, 2 सेकंड के अंदर आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन नंबर 13 आएगा। क्वेश्चन नंबर 13, 13 क्या है? Nucleic acid can be fragmented by the enzyme. किस एंजाइम के द्वारा न्यूक्लिक एसिड को फ्रेगमेंटेड किया जाता है? तो फ्रेगमेंटेड किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन थर्ड बिल्कुल सही है। सभी लोगों ने जवाब दिया है थर्ड, बिल्कुल सही ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 13 का थर्ड ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 14 ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन नंबर 14, बहुत ही धैर्य के साथ में ऑप्शन का जवाब दें, गलतियाँ न करें, क्योंकि जितना ज़्यादा ध्यान से, धैर्य से आप आंसर देंगे उतना अच्छा होगा आपके लिए। Very good, very very good. Mona Nagar बिल्कुल सही जवाब है, साक्षी बिल्कुल सही जवाब है, शिवांश बिल्कुल सही जवाब, रोहन बिल्कुल सही जवाब, कमलेश बिल्कुल सही जवाब, वेरी गुड। तो क्वेश्चन नंबर 14 का थर्ड ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 14 का थर्ड ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 आपके सामने। 15 का देखा जाए क्या है। Semi conservative model of DNA replication was first demonstrated by. Option 4 तुम्हारे सामने है और देखना है किसने ये बात देखी थी और देखते हैं कौन जवाब देता है सही।
मिला जुला जवाब है, किसी ने सेकंड कहा है, किसी ने फोर्थ कहा है, और कमलेश ने बिल्कुल जवाब सही दिया है, इजाज ने सही जवाब दिया है, बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिया है। फोर्थ ऑप्शन सही है, तो क्वेश्चन नंबर 15 का फोर्थ ऑप्शन सही है। जिन लोगों ने क्वेश्चन नंबर 15 का फोर्थ ऑप्शन दिया है उनका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन हम तुमसे यहीं पर एक ओरली पूछते हैं, किसने सबसे पहले ये कहा था कि डीएनए का रेप्लिकेशन सेमी कंजर्वेटिव मेथड के द्वारा होता है? सबसे पहले किसने कहा था डीएनए का रेप्लिकेशन सेमी कंजर्वेटिव मेथड के द्वारा होता है? नहीं शिवांश, वाटसन ने नहीं कहा था, क्रिक ने कहा था। वाटसन नहीं कहा था, क्रिक ने कहा था। आंसर केवल क्रिक सही है। तो सप्रतीक शाह का आंसर सही है, गोविंद का आंसर सही है और हसन का आंसर सही है और इन लोगों के आंसर सही हैं। वाटसन ने नहीं कहा था, केवल क्रिक इसका आंसर सही है। चलिए क्वेश्चन आगे की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, 16 आपकी स्क्रीन पर आ चुका होगा। देखते हैं क्या तुम लोग आंसर लगाते हो। Question number 16, Balbiani rings are site of. Balbiani rings किस चीज का साइट्स हैं? और सबसे पहला जवाब शिवांश ने दिया है। वेरी गुड शिवांश, शिवांश का आंसर सबसे पहले आया है और चिनकी का भी आंसर सही है, मोना नागर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ हम बढ़ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं किसका जवाब सही आता है। क्वेश्चन नंबर 17 ये आपकी स्क्रीन पे है। Identify the correct order of organisation of genetic material from लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, बड़े से छोटे की तरफ तुम्हें जाना है। और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17 का किसका जवाब सही आ रहा है। क्वेश्चन नंबर 17, कई लोगों के जवाब गलत हैं और कुछ के सही भी हैं। सब प्रतीक शाह का आंसर सही है, 17 का फर्स्ट ऑप्शन सही है। जिन लोगों ने फर्स्ट ऑप्शन लगाया है उनका सही है और कुछ लोगों ने थर्ड ऑप्शन लगा दिया है, उनका जवाब गलत है। तो 17 का फर्स्ट ऑप्शन सही है, तो आपको सही ऑर्डर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 17 का फर्स्ट आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, ये आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 18 है। 18, ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना और देखिए किसका आंसर सही आता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। क्या दिया गया? Recipient of Nobel Prize for DNA double helix structure are 18 satellite. DNA is important because it, पहला option does not code for protein and is same in all members of the population. दूसरा ऑप्शन है codes for enzyme needed for DNA replication. Third option है codes for proteins needed in cell cycle. Next option है shows high degree of polymerization in population and also the same degree of polymerization in an individual which is heritable from parent to children. चार ऑप्शन दिए गए हैं और देखना है क्वेश्चन नंबर 18 का किसका आंसर सही आता है। क्वेश्चन नंबर 18, हाँ दो क्वेश्चन मर्ज्ड हैं, हाँ दो क्वेश्चन मर्ज्ड हैं। इस क्वेश्चन को छोड़ दीजिए, दो क्वेश्चन मर्ज हो गए हैं। क्वेश्चन नंबर 18 आप कैंसिल कर दीजिए, क्वेश्चन नंबर 18 कैंसिल कर दीजिए।
क्वेश्चन नंबर 18 कैंसिल कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 आपकी स्क्रीन पर आने वाला है। देखते हैं किसका जवाब आता है सही। क्वेश्चन नंबर 19, 19, क्वेश्चन नंबर 19 का सबसे पहले जवाब देखते हैं किसका आता है। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं किसका आंसर सही आता है। क्वेश्चन नंबर 19, 19 का फोर्थ ऑप्शन सही है। अरफा हसन ने जवाब सही दिया है, ऑप्शन 4। क्वेश्चन नंबर 19 का फोर्थ ऑप्शन सही है। वेरी गुड, प्रजापति का भी आंसर आ चुका है, फोर्थ ऑप्शन सही है क्वेश्चन नंबर 19 का। एक बात मैंने तुम्हें बताया है, MishraClasses की तरफ से क्रैश कोर्स 15 जनवरी से स्टार्ट है, इसके रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं और इसमें जूलॉजी और बॉटनी कंप्लीट पढ़ाई जाएगी जूम चैनल के ऊपर। जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें और वीडियो को अपने अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर कर लें। क्वेश्चन नंबर 19 का फोर्थ आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 20 ये आपके सामने रहा। क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं किसका जवाब आता है सही। क्वेश्चन नंबर 20, 20 देखिए, in sea urchin DNA which is double stranded, 17% of the bases were shown to be cytosine. The percentage of the other three bases expected to be. आपको आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर 20 बहुत मस्त क्वेश्चन है। अनुज्ञा प्रजापति।
Anand Raj MishraClasses channel के ऊपर आपका स्वागत है। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20, 20 सभी का आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 20 का ए टू जेड सभी का आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं किसका जवाब आता है सही। Question number 21, 21 question, very good. Question number 21 की तरफ हम बढ़ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 21 के दो ऑप्शन सही हैं, फर्स्ट भी सही है और फोर्थ भी सही है। फर्स्ट एंड फोर्थ ऑप्शन सही है, मतलब क्वेश्चन नंबर 17 के दो ऑप्शन सही हैं, फर्स्ट एंड फोर्थ। ध्यान दीजिए, फर्स्ट एंड फोर्थ ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 19, ए सॉरी 21, 21 का फर्स्ट एंड फोर्थ ऑप्शन सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 22 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 आपका ये रहा 22 क्वेश्चन, देखते हैं किसका जवाब आता है सही। Question number 22, transformation was discovered by Meselson and Stahl, Hershey and Chase, third option है ग्रिप, फोर्थ ऑप्शन है वाटसन एंड क्रिक। देखते हैं किसका जवाब आता है सही। सबसे पहले एक जवाब दुर्भाग्यवश गलत आया है, बाकी सबका आंसर सही है। जिनकी बिल्कुल सही आंसर है तो क्वेश्चन नंबर 22 का थर्ड ऑप्शन सही है। तो जिन लोगों ने क्वेश्चन नंबर 22 में थर्ड ऑप्शन लगाया है, विलास बिल्कुल सही आंसर है, स्नेहल बिल्कुल सही आंसर है, सब प्रतीक साहा सही आंसर है। तो क्वेश्चन नंबर 22 का थर्ड ऑप्शन सही है। क्वेश्चन ये रहा अगला क्वेश्चन 23 आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 23, देखते हैं किसका जवाब आता है सही। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 23, 23 क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, हालांकि क्वेश्चन बहुत सारे इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट, लेकिन सबसे पहले आंसर किसने दिया है? शिवांश ने आंसर दिया है। सबसे पहले शिवांश का जवाब आया है। वेरी गुड शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम तुम सभी की, क्योंकि आंसर तो सबके सही आ रहे हैं। विलास बिल्कुल आंसर सही, मोना नागर बिल्कुल आंसर सही, कमलेश बिल्कुल सही आंसर है, वेरी गुड। 23 का फोर्थ ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन 24 ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 24, 24 देखते हैं किसका जवाब आता है सही सबसे पहले। क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़िए, उसके बाद आंसर बताइए। क्या ये क्वेश्चन हम तुम लोगों के लिए चुन चुन के लाते हैं। प्रजापति का आंसर आ चुका है, आंसर तो सबके आ चुके हैं और सभी के आंसर सही हैं। प्रजापति ने सबसे पहले आंसर दिया, उसके बाद इजाज, उसके बाद योगिता दुबे। योगिता काफ़ी समय के बाद आपने आंसर दिया। आंसर दिया करो क्योंकि गलतियों से ही सुधार होता है। मोना नागर बिल्कुल सही आंसर, सब प्रतीक साहब बिल्कुल सही answer, very good. Question number 24 का फोर्थ ऑप्शन सही है। और ये क्वेश्चन एक बार नहीं बार बार रिवाइज करिए, दिमाग पे बैठ जाएं, फिर देखिए आप नीट के अंदर एक अच्छी रैंक ला करके खड़ा कर दोगे, ऐसा मेरा विश्वास है तुम लोगों के प्रति। क्वेश्चन नंबर 25 ये रहा आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 25, और देखते हैं किसका जवाब आता है सही। 25 क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। One of the most frequently used techniques in DNA fragmentation, DNA fingerprinting is. और देखते हैं इस क्वेश्चन का जवाब सबसे पहले किसका आता है।
सबसे पहले देखते हैं किसका जवाब आता है। जवाब तो सबसे पहले आ चुका है सब प्रतीक साहा का। फर्स्ट ऑप्शन इन्होंने बोला और सभी ने कहा है फर्स्ट ऑप्शन। आनंद राज बिल्कुल आंसर सही है, वेरी गुड। तो क्वेश्चन नंबर 25 ने सबसे पहले आंसर सब प्रतीक साहा ने दिया है। 25 का फर्स्ट ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ हम बढ़ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 26 आपकी स्क्रीन पर एक दो सेकंड के अंदर आ जाएगा। स्नेहल बिल्कुल सही आंसर है। 26 आपके सामने है। Which enzyme will be produced in a cell if there is a nonsense mutation in the lac Y gene? अब देखिए आप, पहला ऑप्शन ट्रांसएसिटाइलेज, दूसरा option lactose permease and transacetylase, next है बीटा, बी नहीं है भैया, बीटा गैलेक्टोसाइडेज, और नेक्स्ट है लैक्टोज परमिएज। देखते हैं आप लोगों का जवाब क्या आता है। ऐसे क्वेश्चन हमारी परीक्षा लेते हैं, हमारे कॉन्फिडेंस को बढ़ाते हैं जब क्वेश्चन हमारे सही होते हैं और हम अपनी जंग के पास पहुंचते हैं। बहुत कायदे से ध्यान से आप वॉच करिए क्वेश्चन को और तब आंसर दें, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन ऐसे हैं कुछ टाइम टेक लेते हैं, टाइम टेकिंग के हैं। क्वेश्चन नंबर 26, सब प्रतीक साहा अपना क्वेश्चन आंसर गलत है। इजाज का आंसर सही है, इजाज ने सही आंसर दिया है। अनुज्ञा प्रजापति ने सही आंसर दिया है और प्रजापति ने भी, सेकंड प्रजापति ने भी सही आंसर दिया है। तो आंसर 26 का थर्ड आंसर सही है, 26 का थर्ड आंसर सही है। आप घर में बैठ करके और सॉल्व करिए। अच्छा, एक क्वेश्चन और कल जो हम लोगों ने किया था, क्वेश्चन हमने ये बताया था कल, ई कोलाई बैक्टीरिया में रेप्लिकेशन का टाइम क्या होता है, इस पर कुछ लोगों ने आपत्ति उठाई थी। कल क्वेश्चन मैंने कहा था ई कोलाई में रेप्लिकेशन जो डीएनए का होता है उसका टाइम क्या होता है। मैंने क्वेश्चन बताया था, आंसर उसका 18 मिनट मैंने बताया था, 18 मिनट मैंने बताया था। अब एक बात तुमको बता दें, सुनिए भाई एजाज, देखिए आप NCERT बुक खोलिए, पुरानी वाली NCERT मेरे पास है, नई वाली में हो सकता है पेज एक आध पेज इधर उधर हो। तो पुरानी वाली NCERT में पेज नंबर 105 पे आप देखिए, ट्वेल्थ की बुक खोलिए, ई कोलाई बैक्टीरिया में रिप्लिकेशन का टाइम दिया है 20 मिनट्स। फिर पेज नंबर 12 की बुक में ही 105 पेज पर ही लिखा है, जहां पर ये दी गई है machinery and DNA, the machinery and the enzyme, जहां पर साइड हेडिंग दी गई है। उस लाइन में आप देखिए लिखा हुआ है E coli complete the process of replication within 18 minute. आप NCERT खोलिए, NCERT में पेज नंबर 105 पे आइए, जहां पर डार्क लेटर में साइड हेडिंग दी है the machinery and the enzyme. उसमें चार छः लाइनों के बाद में आप देखिए उसमें लिखा हुआ है E coli complete the process of replication within 18 minute. ये आप खोल करके आप देख लीजिए, और वहीं से मैंने आंसर उठाया है। तो एक जगह लिखा है 20 मिनट्स और एक जगह लिखा है 18 मिनट्स। तो आप डिसीजन ले लीजिए। वैसे बैक्टीरिया में रेप्लिकेशन जनरली दे दीजिए, दे दिया जाता है 20 मिनट्स, लेकिन ई कोलाई पर्टिकुलर बैक्टीरिया का नाम दिया गया है। तो अब देख लीजिए, तो हमने तुमको जो एविडेंस तुम मांग रहे थे कहाँ पर लिखा है NCERT में, वो चीज़ मैंने तुम्हें बता दिया है। तो मैंने जो, हाँ मैंने बताया है भैया, <coughs> तो आप ऐसे क्वेश्चन जो भी डाउट होते हैं, हम किसी क्वेश्चन को तुम्हारे सामने डाउट नहीं रखेंगे, विद प्रमाण हम क्वेश्चन को आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। क्योंकि मान लेते हैं यही क्वेश्चन आ गया और हम डाउट की कंडीशन में छोड़ दें तो कहीं आपका लाश न हो, इसलिए मैं इस क्वेश्चन के बारे में बताया। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, 26 का भैया थर्ड है, no doubt no confusion, third है भैया शिवांश। जो डाउट होते हैं वो हम तुमको बता देते हैं। 27, 27 का क्वेश्चन आंसर आ चुका है और सबसे पहले स्नेहल ने आंसर दिया है, फिर प्रांजल ने दिया है, चिंकी ने दिया है, शिवांश ने दिया है और सभी ने दिया है। वेरी गुड, सबके आंसर सही हैं। तो क्वेश्चन नंबर 27 का फर्स्ट ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 28 ये आपकी स्क्रीन पर है। 28 क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर 28 क्वेश्चन, रोहन बिल्कुल सही आंसर है तुम्हारा। क्वेश्चन नंबर 28 क्वेश्चन ये है, satellite RNA are present in some viroids में, प्रियॉन्स में, बैक्टीरियोफेजेस में, प्लांट वायरसेस में। क्वेश्चन बहुत अच्छा है और आंसर देखते हैं कि कौन देता है सबसे पहले। सबसे पहले आंसर, वाह वेरी गुड, सबसे पहले प्रजापति ने आंसर दिया है, उसके बाद शिवांश का आया है, स्नेहल का आया है, इन सभी लोगों ने आंसर दिया है, वेरी गुड। चिनकी का आंसर बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 28 का फोर्थ ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 29 ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 29, क्वेश्चन नंबर 29 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। Which of the following is not a property of the genetic code? Genetic code की इनमें से कौन सी प्रॉपर्टी नहीं है? बहुत अच्छा क्वेश्चन, जितनी तारीफ करो उतनी कम। और देखते हैं किसका जवाब आता है सही।
बहुत सारे लोगों के जवाब आए हैं सही, एक दो नहीं बहुत सारे लोगों के जवाब सही आए हैं। सही जवाब है 29 का सेकंड आंसर सही है। तो जिन लोगों ने सेकंड आंसर लगाया है उनका जवाब 100% सही है। सेकंड आंसर सही है, 29 का सेकंड आंसर सही है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ हम बढ़ रहे हैं। देखा जाए क्वेश्चन नंबर 30, ये आपकी स्क्रीन पर रहा। जीन्स ऑफ इंटर, हाँ, क्या है, interest can be selected from the genomic library by using. पहला ऑप्शन है cloning vector, DNA probes, gene targets, restriction enzyme. देखते हैं किसका आंसर आता है सही। देखते हैं किसका आंसर आता है सही। क्वेश्चन नंबर 30 का सबसे पहले आंसर दिया है इसने, प्रजापति ने। प्रजापति का सेकंड आंसर आया है और वो सही है। सब प्रतीक साहा, तुम्हारा आंसर गलत हो गया है भाई मेरा, तुमने फोर्थ लगाया, फोर्थ आंसर नहीं है, सेकंड आंसर सही है, DNA probe. DNA probe. MishraClasses channel को जितने भी लोग हैं नए हैं वो लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर कर लें। ये बात मैं बार-बार आपसे कह रहा हूँ, लेकिन दुर्भाग्य है आप लाइक भी नहीं करते हो, वीडियो को शेयर भी नहीं करते हो और आप देखते हो कि हम आपके भविष्य के लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं जो सब आपके सामने है। तो इसलिए वीडियो को अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर कर लें और जितना अच्छा प्रैक्टिस कर लोगे उतना अच्छा रहेगा। इजाज, ये हमें लैक को पैरान तुमको समझाना पड़ेगा और इसके लिए आप मेरे वीडियो में जाएं। वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया है जेनेटिक्स के अंदर, MishraClasses चैनल पर जा कर के जेनेटिक्स का आप वीडियो दिखाइए, वहाँ पर मैंने सब कुछ पढ़ाया है, आप देख सकते हैं। और MishraClasses चैनल पर मैं क्रैश बैच स्टार्ट करने जा रहा हूँ 15 जनवरी से, और ये क्लासेस जूम पर चलेंगी। इसमें जूलॉजी और बॉटनी के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे क्वेश्चंस हम कराएंगे, जितने भी चैप्टर्स हैं वो सारे कंप्लीट कराएंगे, और एक बैच के अंदर केवल 10 बच्चों को रखेंगे। उसके बाद दूसरी बैच हम स्टार्ट करेंगे, क्योंकि कम बच्चों में स्टूडेंट और टीचर के बीच इंटरेक्शन अच्छा होता है। इसलिए 15 जनवरी से जिन लोगों को बायो पढ़नी है वो अपना रजिस्ट्रेशन करा लें। रजिस्ट्रेशन चालू है, रजिस्ट्रेशन चालू है। स्नेहल पांडे हम बता देंगे तुमको। तो जिन बच्चों को बायो पढ़ना है वो रजिस्ट्रेशन कर लें, और 15 जनवरी से जूम पर क्लासेस चलेंगी, उसमें कंप्लीट जूलॉजी और बॉटनी पढ़ाएंगे, और तब तक ये क्रैश बैच चलेगा जब तक नीट का एग्जामिनेशन नहीं हो जाता है। और वहाँ पर जो भी प्रॉब्लम है, एक एक प्रॉब्लम की आपको हम कंसर्न करेंगे, देखेंगे, और किसी भी प्रकार का कोई डाउट नहीं रहेगा। हाँ इजाज, हम तैयार हैं, हर चीज़ देखिए इतनी मदद कर रहे हैं तुम लोगों की, और इससे ज़्यादा हम क्या कर सकते हैं। तो इसी के साथ में आज का वीडियो यहीं तक, आज की सेवा यहीं पर समाप्त कर रहे हैं, और सभी को thank you हमारी तरफ से। कल आफ्टरनून 12 से 1 मिलेंगे मास्टर सीरीज के साथ, नए क्वेश्चंस के साथ, नई ऊर्जा के साथ, नए एक उमंग के साथ। और यही मेरी आपसे भी गुजारिश है कि खूब कस के मेहनत करिए और एक एक सेकंड का आप यूज करें। सभी को मेरी तरफ से धन्यवाद, thank you. Chinki भाई, Rohan thank you, Snehal thank you, Prajapati thank you, और सभी को मेरी तरफ से।